एक महत्वपूर्ण सूचना, यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही है। वीडियो में दिखाया गया कोई भी लेवल, कोई भी कॉल पुट आपके लिए बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है। कोई भी ट्रेड करने से पहले आप अपनी खुद की रिसर्च, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लें। प्रॉफिट एंड लॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी fund guruji चैनल की नहीं होगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही यूट्यूब चैनल Fund Guruji पे। तो कैसी है मेरी Fund Guruji फैमिली? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और क्रूड के ऊपर लाइव आया था मैं, लाइव आर करके आपको एनालिसिस दिया था। अगर अभी भी आप सोच रहे हो कि चैनल को सब्सक्राइब करना क्यों चाहिए, तो फिर जो लाइव वाली वीडियो है ना वो हमारे चैनल पे अभी भी अवेलेबल है, आप जा करके देखिए और तब आपको पता चलेगा कि हमने लाइव मार्केट में आकर के क्या एनालिसिस किया था। और हमारा एनालिसिस पे ये एक दिन का नहीं है सर, आप मेरी पुरानी और भी वीडियोस जाकर देखो, हमारे दोनों चैनल सर्च रिजल्ट में आ जाते हैं। एक चैनल टोटली बेस्ड है Nifty and bank Nifty daily analysis के लिए, एंड दूसरा चैनल बेस्ड है आ, हमारे क्रूड ऑयल और कोई टेक्निकल एनालिसिस सिखाना है और कुछ उसके लिए। ये रहा crude oil analysis for three September में लाइव आया था, जाकर देख लो कि उसके अंदर क्या बोला था, आपको समझ में आ जाएगा, आपको रीज़न मिल जाएगा गुरुजी को सब्सक्राइब करने के लिए कि मार्केट में इतनी आसानी से पैसा नहीं बनाया जा सकता। मार्केट में पैसा बनाने का केवल एक ही तरीका है, किसी ऐसे ईमानदार एक्सपीरियंस ट्रेडर से सीखने की कोशिश करो जो आपको दिल से सिखाना चाहता है। और हाँ, मैं अब मैं आपके साथ लाइव आया था तो उस लाइव सेशन में जो आप जाके बैक टेस्ट करोगे कि इसने क्या बोला था, करोगे ही, करना भी चाहिए, तभी तभी किसी पर भरोसा आता है। बैक टेस्ट करोगे तो उसमें दिखाई देगा कि मेरे कोर्स के भी स्टूडेंट मेरे साथ में। तो अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो, मैं यूट्यूब पे आकर के इतना कुछ सिखाता हूं, कोर्स में कितना जान छिड़कता हूंगा, सुबह से लगा हुआ हूं कोर्स के लिए, पता है आपको? नहीं पता, मैं दिखा देता हूं। आप, आपको पता है जो कोर्स ज्वाइन करता है उसका अलग से ग्रुप बन जाता है। इसका मतलब है you can talk me any time man, कभी भी बात कर सकते हो मेरे से। अब आप बोलो सर कैसे? ये देखो, ये देख रहे हो, ये सारे लोग, ये देख रहे हो, ये क्या बोल रहे, thank you boss, your knowledge is awesome. ये मैं नहीं बोल रहा, मैंने सिखा करके छोड़ दिया था। आज लाइव इनके लिए आया था ना, आपके लिए भी लाइव आया था। ये और आप दोनों लाइव साथ में थे। कौन से स्टूडेंट और वो। मेरा सिस्टम हिल गया, मेरा मैक मिनी गर्म हो गया बुरी तरीके से, क्योंकि दो दो लाइव स्ट्रीमिंग को संभालना इट्स नॉट ईजी। लेकिन वो Apple का प्रोडक्ट है, झेल गया, लेकिन वो आगे नहीं झेल पाएगा, खराब हो जाएगा, वो जल जाएगा, उसकी मदरबोर्ड गर्म हो गई है। दो दो लाइव स्ट्रीमिंग, ये देखो कोमल वुमेन होकर के, गर्ल्स होकर के इसका प्रॉफिट देख रहे हो, पच्चीस पच्चीस हजार के दो ट्रेड इसने अपने दम पे लिया है। कहीं पर भी लिखा मिल रहा है पुट पुट खरीद लो, कॉल खरीद लो, नहीं। ये देखो मेरी चैलेंज लगी थी, मैंने चैलेंज दिया था कि मार्केट इसके ऊपर नहीं जाएगी, लगी चैलेंज, अपने स्टूडेंट के साथ ही चैलेंज लगी थी। ये देखो मैं जीत गया चैलेंज, बोला था ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है।
कई लोगों को कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट दिख रहा था, मैंने चैलेंज किया था कि ट्रेड मत करना। आज लर्निंग दिया, आज लर्निंग में सिखाया what is trend line, support resistance, trend line, price action, candle stick और आरएसआई का कॉम्बिनेशन वाला सेटअप कैसे बनाना है। आपके पास सेटअप नहीं है, कुछ भी ट्रेड करोगे पैसा थोड़ी ना मार्केट दे देगी। ये एक सेटअप बनाने में मदद किया है अपने स्टूडेंट्स की। आप भी अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो सोचते ही रह जाओगे यार। पाँच हजार का कोर्स है, इतने का तो स्टॉप लॉस देते हो, इतना तो कितने दिन से लॉस लेके घूम रहे हो आप। पहले सीख लो फिर करना। ये लोग सीख रहे हैं और उसके बाद कर रहे हैं, रिजल्ट आपकी नजरों के सामने है। अब आपको क्या करना है, आपकी डिसीजन है, राइट। सब कुछ करो मत करो, एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, प्यार सपोर्ट जरूरी है। मैं आपके लिए डेडिकेशन दिखाऊंगा तभी जब आपका डेडिकेशन मेरे चैनल पे आएगा। सब्सक्राइब करो, थोड़ा सा प्यार सपोर्ट चैनल पे बरसा दो। मैंने आपको ये ट्रेंड लाइन डाल के दी थी, मैंने बोला डायरेक्ट नहीं गिरेगा, ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके उछलेगा। और मेरी जब ये उछला ना तो बहुत लोग बोल रहे नहीं सर अब ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा। मैं कहा कहीं नहीं जा रहा है, ये ये ट्रैप है, इतना बड़ा कैंडल इसने खड़ा किया, ये ट्रैप है, फंसा के हम नीचे मारने वाला। मैं बोल दिया चलो मेरी तुम्हारी चैलेंज लगी। दस में से तीन बार गुरुजी भी फेल हो सकता है, मैं कोई भगवान थोड़ी ना हूँ, सात, सात बार तो सक्सेस होऊंगा। तो चलो तीन बार फेल होता हूँ तो अच्छा है ना। अगर मैं फेल होऊंगा तो मेरे कुछ बेचारे भोले वाले इनोसेंट ट्रेडर इधर फंसे होंगे जो कॉल गलती से लेके बैठ गए होंगे, क्योंकि उनको किसी ने बताया नहीं कि स्टॉप लॉस भी रखना होता है। सौ पे खरीदा है तो अस्सी पे स्टॉप लॉस रखो, बीस पॉइंट बीस परसेंट देने के लिए दे दो यार, सौ परसेंट देने से अच्छा दस बीस परसेंट दे दो। कोई रूल ही नहीं है, कोई डिसिप्लिन नहीं, बस बैठे हैं पागलों की तरह, तो नहीं होगा, सब उड़ जाएगा। हाथ जोड़ रहा हूँ, ऐसे ट्रेडिंग मत करो, सब खत्म हो जाएगा। सीख लो प्लीज, मेरे से सीखो या मेरे से अच्छे से सीखो या मेरे से बुरे से सीखो। बुरे से सीखो तो ज्ञान नहीं आएगा, नॉलेज नहीं आएगी, राइट। चलो वीडियो के लेवल तो देख लो आगे बढ़ने से पहले। मैंने बोला था जब तक इसके ऊपर निकल करके इस जोन को, इस पैटर्न को क्रॉस ना करे तब तक सिक्स थ्री फाइव जीरो के लिए नहीं जाएंगे। Inverted pole and flag pattern का ब्रेकडाउन आ गया आपके सामने। चलिए चार्ट को करते हैं क्लियर और समझने की कोशिश करते हैं कि अब क्या होगा, मार्केट किधर जा सकती है। कोई भी एनालिसिस ना, मार्केट को, मार्केट पर कोई भी प्रिडिक्शन एनालिसिस करने से पहले हमेशा एक बात का ध्यान रखो कि आपको टाइम फ्रेम बदल बदल के देखने हैं। मार्केट एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया, एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन एरिया पर जाकर के टिप्पा खा रही है। हाँ, आज के लिए जो होना था हो गया। अगर ये टूट गया मेरे भाई, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर ये टूट गया तो फाइव एट सिक्स जीरो की तैयारी कर लेना और उसके बाद एक लेवल और दिख रहा है डबल फाइव थ्री जीरो की तैयारी कर लेना। क्रूड ऑयल गिर क्यों रहा है? सप्लाई बढ़ गई है, डिमांड चाइना की तरफ से आ नहीं रही है, तो यानी कि सप्लाई एक्सेस हो, डिमांड नहीं हो तो गिरेगा। डॉलर ऊपर जाए तो गिरेगा, ठीक है, लड़ाई थम जाए तो गिरेगा। सारी चीजें इसके लिए नेगेटिव एक साथ हो रही हैं, इसकी वजह से इतनी बड़ी कैंडल डेली पर फॉर्म हो रही है। अब आप बोलोगे गुरुजी बहुत लेक्चर देते हो, तुमने क्या किया? तो भैया हमने एक लाख का कैपिटल यूज करके एक लाख ही बनाया है। अब आप बोलोगे दिखाओ, तो बिना प्रूफ के तो कुछ लोग मानते ही नहीं है।
ठीक है, दिखाना तो नहीं चाहिए क्योंकि रूल नहीं है दिखाने का, क्योंकि लोग इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, ऐसा कहना है गवर्नमेंट का। भाई मैं बहुत ही रेयरेस्ट दिखाता हूँ चीज़ें, विश्वास करना है करिए, नहीं तो जाइए, कोई बात नहीं। ओके, व्हाट नेक्स्ट यार, डेली पर ये जो दिख रहा है ना, ये ही एक होप है, ये ट्रेंड लाइन एक होप है, ब्रेक हो गई तो बहुत जोर से जाएगी। रिवर्सल की तो दूर दूर तक कोई उम्मीद अभी तो नहीं दिख रही है। रिवर्सल तब तक नहीं सोच सकते जब तक ये रेड कैंडल मार्केट कवर नहीं करती। बहुत बड़ा कैंडल है वो, और ये कहीं ना कहीं एक एम पैटर्न जैसा सिनेरियो बना रही है, बड़े बड़े डीप करेक्शन के लिए उतर सकती है। सच बता रहा हूँ मैं, ये धीरे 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 बहुत बड़े डीप करेक्शन के लिए जा सकती है। अब नहीं जाएगी, आज का मूवमेंट हो गया, आज का जो मूवमेंट होना था वो हो गया। हम अब बुलिश कब होंगे? अब तो हम, अ, बेरिश नहीं होंगे, लेकिन बुलिश होने के लिए ये जो रेड कैंडल आई है आवरली टाइम फ्रेम पर 150 के ऊपर six one fifty, six one five zero, इसके ऊपर ही हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि मार्केट रिकवर कर सकती है। बट कहां तक? आज भी इसका बड़े टाइम फ्रेम पर ये नेगेटिव है, it's looking negative on big time frame. मैं, मेरा सबसे बड़ा अपने स्टूडेंट को ये लेसन होता है कि ऑलवेज ट्रेंड लाइन पर ध्यान रखो, स्टॉप लॉस का ध्यान रखो, राइट प्राइस एक्शन यूज करो। आप ज्वाइन करोगे तो समझ जाओगे। और हाँ, एक और बात बता दूं, अच्छा नहीं लगेगा ना कोर्स, 3 दिन बाद कैंसिल कर देना। रिफंड नहीं किया तो बोलना नहीं किया तुमने रिफंड, तुम चोर हो, रिफंड मैं दूंगा। अच्छा लगे तो फॉलो करना, वरना छोड़ देना, बंद कर देना। राइट, क्या लग रहा है? हो गया आज का जो करेक्शन होना था ऑलमोस्ट हो चुका है, और डीप करेक्शन के लिए उम्मीद तो नहीं है, लेकिन मार्केट है, कुछ भी कर सकती है। साढ़े तीन परसेंट ऑलरेडी मार्केट घुस चुकी है। आज सबने पैसा टू एक्स किया, जिस जिसने मेरी लाइव लर्निंग देखी थी सबने अपने दम पे ट्रेड लिया। मैं पुट कॉल दे नहीं सकता because I am not a SEBI registered. इस ट्रेंड लाइन के नीचे एसटीपी होगा, मच्छर काट लिया यार, इस ट्रेंड लाइन के नीचे एसटीपी होगा और market should go for 5860 first level. इसको ब्रेक किया मामला बहुत गंभीर हो जाएगा। 5715 नेक्स्ट लेवल 5530। एक बात बताऊं आपको, मार्केट अब थोड़ा सा हल्का सा फंसाएगी लोगों को, क्योंकि मैक्सिमम लोग कॉल में बर्बाद होकर के अब अपनी किस्मत पुट में आजमा रहे हैं, और जो बड़ा प्लेयर नीचे लेके जाना चाहता है उसको भी ये बात, ये भनक लग गई है, क्योंकि अगर इसको नीचे तोड़ना था तो इसके नीचे आते ही ये कंटिन्यू कर जाती, मतलब और 2% 5% हो जाता है। लेकिन ये जो होल्ड कर रही है ना, कहीं ना कहीं ये पुट वालों को आज क्लोजिंग आवर में फंसा ना ले, मुझे इस बात का डर है। इसीलिए इसके इतना गिरने के बाद भी तुम अगर पैसा बना के नहीं बैठे हो और यहाँ पर पुट में कोशिश कर रहे हो, गलत डिसीजन है ये, ये राइट प्रोसीजर नहीं है trading का, छोड़ दीजिए ऐसी trading please. S T B T P 6150। आज मेरा फास्ट है इसलिए एनर्जी लेवल बैठ गया है, पूरे दिन लाइव किया हूँ ना और फिर ग्रुप को भी सिखाया हूँ तो थक गया हूँ, अभी ताकत कम बची है, बट हो जाएगा। बीटीपी 6150 क्लियर किया तो ट्रेंड लाइन के पास एक रेजिस्टेंस एरिया है 6250 फर्स्ट लेवल, इसको क्लियर किया तो ट्रेंड लाइन, ट्रेंड लाइन पता क्या है, पढ़ लीजिए, सेलिंग जोन इफ रिजेक्टेड, अगर एक आध स्पेलिंग मिस्टेक हो तो मैनेज कर लेना, rejected, if rejected from the trend line, selling zone if rejected from the, from the trend line, नहीं रिजेक्ट की जाने दो, लिव इट गो, जाओ जाओ जाओ, रिजेक्शन ले लिया शॉर्ट करेंगे, अदरवाइज नहीं। बस क्रूड में ये लग रहा है। Natural gas, what about natural gas, खुले कहां, बीटीपी, लेकिन कैंडल की फॉर्मेशन क्या थी, डबल टॉप। पहले तो डबल टॉप की फॉर्मेशन थी, रेड इन्वर्टेड हैमर बनाया, नीचे मार दिया, आपके सामने है। लेकिन जब मैं लाइव आया था तो क्या बताया था, लाइव भी तो आया था, आप भूल रहे हो क्या, आपके सामने है, कुछ बोलना है क्या, कुछ बोलने की जरूरत है मुझे, होनी भी नहीं चाहिए। क्या Natural Gas और गिरेगा? हम्म, देखो ऊपर से डबल टॉप थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पर चलते हैं, क्या और गुंजाइश है? ये आज यहां पर आए या कल आए, 170 तक की जगह है। 170 ब्रेक के बाद फिर ये जो बॉटम एरिया टच किया था ना वहां जाएगी, आज जाएगी, कल जाएगी, नहीं जाएगी, कोई गारंटी नहीं। मार्केट में गारंटी शब्द नहीं होता है, जो गारंटी गारंटी करते हैं वो चोर कहलाते हैं। अब फर्दर गिरावट के लिए, कल के लिए, आज के लिए जो भी सोचोगे आप, फर्दर एक बड़े मूवमेंट के लिए मुझे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल दिखाई दे रहे हैं, मैं उसी के हिसाब से जाऊंगा, मार्केट उसी के हिसाब से चलेगी, ध्यान दीजिएगा। 175 के नीचे ये फर्दर मेरे लिए एसटीपी ही रहेगा, सेल ही रहेगा। वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही है, आपको ट्रेनिंग देने के लिए, सिखाने के पर्पस के लिए ये गुरुजी आपके लिए वीडियो कवर कर रहा है। 175 आज तोड़ा तो यहीं कहीं क्लोज हो जाएगी, कल तोड़ा तो नीचे की तरफ आ सकती है। सेकंड लेवल 165.90, और नहीं फिर 90 क्या, 166 ही रखिए सीधा सेकंड लेवल। थर्ड लेवल 161 और फोर्थ लेवल 158, फोर्थ लेवल क्रूड, क्रूड हमारी कवर हो गई। अब हमें यह देखना है कि मार्केट अब गिर रही है, गिर रही है ना। कौन सा लेवल है जिसके ऊपर आने के बाद हम ये मान सकते हैं हाँ यार मार्केट संभल गई है? जवाब है जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ना आए तब तक भरोसा करना थोड़ा रिस्की ही रहेगा, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन को बचा के बहुत दिन से चल रही थी, तीन चार दिन से चल रही थी और ब्रेक कर दिया। अब हमें यहाँ पर कोई प्राइस एक्शन चाहिए पॉजिटिव, और उस पॉजिटिव प्राइस एक्शन से 178 एक सपोर्ट हुआ करता था जिसको मार्केट तोड़ चुकी है। ये एरिया एक सपोर्ट हुआ करता था जिसके नीचे है मार्केट। 178 के बाद हम बीटीपी के बारे में सोच सकते हैं। रिवर्स किया तो कहां तक जाएंगे? ये जो रिजेक्शन एरिया है यहां तक जाएंगे, क्योंकि यहां पर रिजेक्शन रिजेक्शन ब्रेकआउट के बाद सपोर्ट सपोर्ट ब्रेकडाउन से पहले रिजेक्शन, मतलब ब्रेकडाउन के बाद रिजेक्शन 181 फर्स्ट लेवल। इसको क्लियर किया तो जहां से मार्केट गिरी है डबल टॉप 185 का लेवल, सेकंड टारगेट, आखिरी target done for the day. इससे आगे के लिए जाने की कोशिश मैं नहीं कर सकता। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल मेंशन है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये आपकी तरफ से गिफ्ट है। Thank you so much for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।